अदानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अदानी के बड़े भाई विनोद अदानी ने ऑस्ट्रेलिया में अदानी ग्रुप की कोल खदानों से जुड़ी तीन कंपनियों से निदेशक का पद छोड़ दिया है। ग्रुप को लेकर हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के बाद उठे विवाद को देखते हुए विनोद अदानी ने तीन कंपनियों के बोर्ड से बाहर हुए हैं खुद। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अदानी मामले की जांच के आदेश से तीन दिन पहले विनोद अदानी ने यह पद छोड़ा था। हालांकि उस समय कंपनी की ओर से ये जानकारी सार्वजनिक नहीं की गई थी। सर, क्यों हटे विनोद अदानी इन पदों से?
धीमे धीमे जांच जैसे जैसे गहराई की तरफ बढ़ रही है, सेबी की रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है अडानी समूह के मामले में, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट का का इंतजार किया जा रहा है, वो सारे अंधेरे हिस्से जिन पर सवाल उठ रहे थे वो खुलकर सामने आने लगे हैं। आपको याद होगा कि हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में भी ये कहा था, बाद में सेबी ने अलग अलग संकेतों में कहा था कि अडानी समूह के प्रबंधन में परिवार के लोग कई सारी ऐसी कंपनियों में शामिल हैं जिन जिन कंपनियों के ऊपर ऊपर कंपनी के स्टॉक्स की कीमतें प्रभावित करने और कामकाज में अपारदर्शिता का आरोप है। अब जो ये तीन कंपनियां हैं वो ऑस्ट्रेलिया की कोल माइन से जुड़ी हुई कंपनियां हैं। इसमें एक एक कार्मिशल रेल एंड ट्रांसपोर्ट और पोर्ट सिंगापुर है, दूसरी रेल सिंगापुर है और तीसरी एबॉट पॉइंट टर्मिनल है। इन तीनों कंपनियों से विनोद अडानी को ने इस्तीफा दिया है। विनोद अडानी की भूमिका को लेकर, उनके भाई की भूमिका को लेकर हिंडनबर्ग ने अपनी आ, आ, अपनी रिपोर्ट में काफ़ी गहरे और बड़े आरोप लगाए थे। अडानी समूह ने अपने जवाब में उनमें उन आरोपों का खंडन भी किया था, नकारा भी था। लेकिन अब पूरी जिम्मेदारी और ओनस इस बात पर है कि भारत के रेगुलेटर्स और भारत की एजेंसियां ये इसको कैसे स्पष्ट करती हैं कि अडानी समूह में कब सब कुछ साफ सुथरा चल रहा है कि नहीं। लेकिन जैसे जैसे रिपोर्ट का समय करीब आता जा रहा है, अडानी समूह में क्लीनिंग की चीज़ों को साफ सुथरा करने की कोशिशें शुरू हो गई हैं।